मेरा साथ एक साल पहले पिंटु कुमार साथ साथी भुआ था जो हिंदू करिये तिरी जालवाल में उसका बाद उस समय नोकरी नहीं था जो नोकरी भुआ तरखना नहीं चाहता जो उसका घर वापस आए तो मार पीट कर घर पर पर पुविठा दी कहते हैं शादी दो दिलों का बंधन होता है हमारे समाज में शादी को बहुत पवित्र माना जाता है लेकिन अब इस कल्यूग में शादी जैसे पवित्र डिष्टे को भी लोगों ने मज़ाग बना कर रख दिया है नमस्कार मेरा नाम निशा उज़ा है और आप DT W24 News देख रहे हैं बेगू सराय से एक ऐसी घटना सामने आ रही है जहां पर एक दुलहन अपने ससुराल के बाहर सोमवार रात से धरना दे करके बैठी होई है वो कह रही है कि उसके पती ने उससे अपनी मर्जी से शादी की जिसको हमारे समाज में लव मैरेज कहा जाता है लेकिन अब जब उस लड़के की नौकरी आर्मी में लग गई है तो उसको ससुराल वाले अपनाने से इनकार कर रहे है मामला बेगू सराय के बचवाड़ा थाने का है उनम नाम की लड़की जो मुकामा की रहने वाली है उसकी शादी 21 मई 2020 को होई थी लड़के का नाम पिंटु कुमार है बताया जा रहा है कि पिंटु अपने रिष्टेदार के साथ हमेशा ही मुकामा आता था और इसी बीच पूनम उसको पसंद आ गए डोनों ने 21 मई 2020 में साधी भी कर ली लेकिन लॉकडाउन के बाद लड़की ससुराल नहीं आ पाई जब वो सोमवार को अपने ससुराल पहुची तो ससुराल वालों ने उसको घर में घुसने नहीं दिया जिसके बाद वो अपने घर वालों के साथ ससुराल के बाहर धरने पर बैट गई जब उससे पूछा गया कि पूरा मामला क्या है तो उसने काहा कि पिंटू ने उसे अपनी मर्जी से शादी की और अब जब पिंटू की नौकरी आर्मी में लग गई है तो ससुराल वाले उसे अपनाने से इनकार कर रहे है पूनम का एक मात्र सहारा अब पुलिस है उसने F.I.R. भी की है और ये मांग कर रही है कि उसे नयाए मिले लेकिन इन सब के भीच सबसे बड़ा सवाल ये उड़ता है कि जब पिंटु ने अपनी मर्जी से पूनम से शादी की तो अब ऐसा क्या हो गया कि वो उसको अपनाने से इंकार कर रहा है क्या सबसे बड़ा चीज आज के जमाने में सच में पैसा हो गया है और नौकरी ऐसे में अभी देखना होगा कि क्या इन सब के बाद पूनम को ससुराल वाले अपनाते हैं या फिर पूनम का कानून भी कोई सहायता नहीं कर पाएगी अगर आप इस वीडियो को हमारे फेस्बूक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर दीजेगा अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चानल को सिब्स्क्राइब कर दीजेगा बहुत बहुत शुक्रिया